Devil is in the detail guys. जितना जितना हम किसी चीज के डिटेल में जाते हैं, नई नई बातें निकल करके सामने आने लगती हैं और वो नई बातें ही खतरनाक होती हैं। यही हुआ एनटीए के इस केस में। यहां पर मैं आपको आज बताने वाला हूं कि भैया यहां पर एनटीए ने कैसे एक सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट इन्होंने बार बार लिखा है, लेकिन अपमान करते हुए सुप्रीम कोर्ट का इन्होंने एक ऐसे जजमेंट को मिसयूज करते हुए पूरे देश और 25 लाख नीट एस्पिरेंट की भावनाओं से खेला और उन्हें मूर्ख भी बनाया। मैं आपको बताने वाला हूं कि ये वाला जो जजमेंट इन्होंने यूज किया है इसका सच क्या है। बहुत बड़ी बात है बेटा, आप ये वीडियो को देखिए, आप यहां पर समझ पाएंगे कि इन्होंने सबसे पहले इसके बारे में बात करी थी जब हम लोगों ने फाइंड आउट करा था कि 718 719 मार्क आ रहे हैं जो कैसे पॉसिबल है। इन्होंने फिर बोला कि भैया हमने apex court, honourable apex court, आप ध्यान से देखिए यहां पर अच्छे से बोला इन्होंने, ऑनरेबल एपेक्स कोर्ट की बात हमने सुनी। यहां पर कोई कुछ बताया नहीं है इन्होंने कि क्या करा, कौन से कहां से आया यह स्टेटमेंट, किसने दिया। इन्होंने बस ये बोला कि कुछ कैंडिडेट को ग्रेस मार्क्स दिए गए जिसकी वजह से 718 719 मार्क्स पॉसिबल है। लेकिन जब हम लोगों ने एक होकर एकता से बहुत तेज आवाज उठाई, तब इन्होंने भैया यहां पर 6 जून को एक प्रेस रिलीज किया, जिस 6 जून के प्रेस रिलीज में इन्होंने सारी बात बताई। जो कंपनसेटरी मार्क्स वाला जो लॉस हुआ था उसके ऊपर जो इन्होंने कंपनसेशन मार्क्स दिए, मतलब जो ग्रेस मार्क्स दिए टाइम ऑफ लॉस के अगेंस्ट, उसमें इन्होंने बताया कि हमने सीसीटीवी फुटेज के हिसाब से जो इनका पिटीशन हुआ है बेटा, राइट पिटीशन फाइल होते हैं 551 नंबर का, 2018 में फाइल हुआ था, उसके हिसाब से जो किसका जजमेंट है, जजमेंट किसका है भैया, ये सुप्रीम कोर्ट का, ऑनरेबल एपेक्स कोर्ट का जो जजमेंट है उसके हिसाब से हमने ग्रेस मार्किंग दी है। क्लियर है, हमने मान लिया, चलो सुप्रीम कोर्ट की बात आप मान रहे हैं, इस पे हम सवाल तो उठा ही रहे थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की बात आप मान रहे हैं, आप ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की बहुत इज्जत करते हैं, आप बात मानते हैं, तो हमने बोला कि चलो चलते हैं, थोड़ा इधर चलते हैं। हम यहां पर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट है बेटा, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर अगर अपन चलें और यहां पर अपन केस के टाइप की बात करें तो ये सिविल केस है, ठीक है भैया, तो सिविल राइट पिटीशन है सिविल का। अब यहां पर पिटीशन नंबर इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया पिटीशन का नंबर, जल्दी बताइए क्या बताया, 551, कोई इशू नहीं। कौन से ईयर की बात करी है, 2018 की बात करिए भैया। 9 + 4 कितना होता है, 13। 13 को एक गंदा नंबर माना जाता है, जो कि अब मुझे लग रहा है कि एनटीए के लिए होने वाला है। ध्यान से देखिए बेटा, ये आ गया वो वाला जजमेंट, इसके ऊपर का पूरा एक्सप्लेनेशन जो था वो मैंने आप लोगों को दे चुका हूं। अब यहां पर देखिए हम जाते हैं, यही है धमाका। आप जब देखेंगे तो जैसे ही हम व्यू पे जाते हैं यहां पर कि इस कोर्ट का जो फाइनल इन लोगों ने एक बनाया है, जो क्लेरिफिकेशन बनाया है, जिसको आगे एज अ रेफरेंस यूज किया जा सके, वो रेफरेंस को अगर आप ध्यान से देखें कि भैया यहां पर जो जो भी बात हुई है डिस्पोज हो चुका है, सब कुछ हो चुका है। लेकिन जब हम यहां नीचे जाएंगे तो आप समझिएगा, admission to the educational institute other than समझ रहे हो बेटा? अदर देन क्या लिखा है बेटा, सभी लोग देखेंगे क्या लिखा है, other than medical and engineering. Other than medical and engineering, क्योंकि इसमें तीन अलग अलग सब्जेक्ट होते हैं, एक ही जैसे क्वेश्चन सारे नहीं होते, अलग अलग सेक्शंस होते हैं, अलग अलग सब्जेक्ट्स होते हैं और अलग अलग सब्जेक्ट का अलग अलग डिफिकल्टी लेवल होता है। तो मेडिकल और इंजीनियरिंग एग्जाम में आप ये चीज वैलिड नहीं कर सकते। यही तो हम इतने दिन से चिल्ला रहे थे और ये इस जजमेंट में साफ सुप्रीम कोर्ट ने लिख करके दिया और इन्होंने ये चीज इग्नोर करते हुए, यही जजमेंट को यूज करते हुए सभी बच्चों के साथ बेटा बहुत बड़ी खिलवाड़ करी। ठीक है, अब ये हमारे पास बहुत बड़ा ग्राउंड बनने वाला है, यही चीज हमारे पास बहुत बड़ी एक पावर बनने वाली, क्योंकि इन्होंने बेटा जब हम यहां पर अप्लाई करेंगे, जो भी चीज के लिए हम अप्लाई करेंगे, हम चाहेंगे कि अगर पेपर लीक हुआ है तो रीनीट हो, अगर पेपर लीक का प्रूफ मिल जाता है कि नहीं हुआ तो हम चाहेंगे कि भैया यहां पर कुछ ना कुछ रिवैल्यूएशन हो, ग्रेस मार्क्स को कैंसिल किया जाए। और जो बच्चों का एक्चुअली में यही होना चाहिए कि जो बच्चों अगर ग्रेस मार्क्स कैंसिल होते हैं तो जो बच्चों का भैया टाइम लॉस हुआ उनका फिर से रीनीट ले लो, अगर इतने स्मार्ट है 720 ला रहे लाएंगे फिर से 720, फिर से ले लो रीनीट। अब यहां पर बेटा मैं सबसे बड़ा जो स्टेटमेंट आप लोगों से पूछना चाहूंगा, क्या आप देख रहे हैं कि आज हम कितने मजबूत स्टेट में आ गए? आप देख रहे हैं हमें हाई कोर्ट सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सारे हाई कोर्ट जैसे कलकत्ता हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया, और इसके बाद क्या हुआ, जगह जगह PILs file हो रही हैं, बहुत सारी PILs file हो चुकी हैं। इसके अलावा यह भी हो चुका है कि हमारे सामने ऐसी बातें निकल करके आ रही हैं, जैसे कि आप देखेंगे बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स हमारा सपोर्ट कर रहे हैं, बड़े बड़े बेटा जो न्यूज चैनल्स हैं वो मीडिया हाउसेस हमारा सपोर्ट कर रहे हैं, तो न्यूज चैनल हमारा सपोर्ट कर रहे हैं। अब हम बहुत अच्छी स्टेट में और हमें एक ऐसी चीज मिल गई है इनके खिलाफ जो एक्चुअली में इन्हीं ने जो मिसयूज करी थी बेटा, या तो इन्होंने बहुत हरी में रिजल्ट दिया, बहुत। अब हमें सारे सवालों के जवाब मुझे लगता है कि मिल जाएंगे और I think कि कुछ ना कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। तो अब मैं आपसे क्या चाहूंगा, आपसे ये चाहूंगा कि बेटा जो neet 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो बच्चे इस चीज में ज्यादा इन्वॉल्व ना हो, जिन्होंने सोच लिया है कि 2025 की प्रिपरेशन करना है तो बेटा वो लोग अपनी पढ़ाई चालू रखें, है ना, अपने रेगुलर क्लासेस अटेंड करें। मैंने देखा काफी सारे बच्चे टीचर्स का पढ़ाने में मन नहीं लग रहा, बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लग रहा, यूट्यूब पे कंट्रोवर्सी चल रही, बच्चे यहीं घूमते रहते हैं। तो बेटा मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, आप मेरी अगर थोड़ी भी बात मानते हैं तो ये बात जरूर मानिए कि आप पढ़ाई शुरू कर दीजिए जितना जल्दी हो सके। अगर आपको चाहिए कि लेक्चर चाहिए तो आप लेक्चर का नाम कमेंट कर दीजिए, I will start taking that lecture online. Clear है? आपकी अगर सपोर्ट होगी, आपका सब कुछ होगा तो अपन पढ़ाई शुरू कर देंगे, तो हम लड़ेंगे भी, पढ़ेंगे भी, सब कुछ करेंगे, है ना, आप चिंता मत करिए, ठीक है। We will win, we will fight, okay, but we will, हम कमजोर ना हो जाए, नहीं तो अगले साल एनटीए फिर बोलेगा अरे तुमसे तो नीट निकली नहीं, लास्ट ईयर तो बड़े नेता बन रहे थे। तो बेटा ये भी हमें नहीं करना है, ओके। तो ये हमारा जो कर्तव्य है वो नहीं भूल जाना है, दोनों चीजों को बैलेंस करके चलना। ओके एवरीवन, I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। Thank you very much बच्चा ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। कमेंट करिएगा, लाइक जरूर करिएगा और बताइएगा आपको कैसा लगा। Thank you.